दोस्तों Cyber One इंसानों की तरह काम कर सकता है और खुसी गम जैसी भावनाओं को भी समझ सकता है Cyber One को इंसानों जैसी ही हाइट में डिजाइन किया गया है इसकी लंबाई 5.8 फीट है स्मार्ट फोन ब्रांड साउमी की टेक फेमली में एक और मेंबर की एंट्री हो गई है कमपनी ने अपना पहला हिमनाइड रोबोट Cyber One को लांच कर दिया है इस रोबोट में इंसानों जैसी काबिलियत के साथ मानवी भावनाएं भी है या इंसानों की तरह काम कर सकता है और खुसी गम जैसी भावनाओ को भी समझ सकता है Cyber One को इंसानों जैसी हाइट में डिजाइन किया गया है इसकी लंबाई 177 सेंटीमीटर यानी की 5.8 फीट है Cyber One का वजन 52 किलोग्राम और हाथों की लंबाई 168 सेंटीमीटर है बता देगी इससे पहले सौमी ने चार पैरो वाला रोबोर्ट भी लाँच किया था Cyber One को डिजिटल और साइंस वर्ल्ड में बड़ी क्रांती की रूप में देखा जा रहा है कमपनी का दावा है कि या रोबोर्ट 3D स्पेस को भी आसानी से समझ सकता है साथ ही Cyber One 85 प्रकार के इन्वार्मेंटल साउंड्स और 45 तरागी मानवी भावनाओं को पहचान सकता है या रोबोर्ट इंसानों की बातचीत को सुनने और समझने के साथ उनके हाव भाव भी पहचान सकता है या इन्सानों की तरह ही दुख, गुसा, खुसी और गम जैसी भावनाओं को भी समझ सकता है लाँच इवन्ड के दौरान सौमी के CEO ली जून ने कहा कि Cyber One की Artificial Intelligence को सौमी की लैब में ही विक्सित किया गया है या अपने दोनों पैरों पर चल सकता है साथ इस Cyber One दुनिया को 3D में भी देख सकता है और इसमें चेहरे के भाव दिखाने के लिए OLED मॉडूल दिया गया है तो दोस्तो या थी एक छोड़ी थी जानकारी इस Cyber One Humanoid Robot के बारे में अगर आपको कुछ ऐसे ही Amazing Gadgets or Tech Inventions के बारे में जानकारी लेना पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे साथ इसाथ बेल आइकन जरूर से जरूर प्रेस कर लिजेगा ताकि जब भी कोई हमारी लेटिस वीडियो आ है आप से मिसना हो वीडियो को अपने दोस्तों को भी सेह करें ताकि वो भी इस Humanoid Robot के बारे में जान पाएं तो बस दोस अभी के लिए इतना ही फिर मिलते हैं में नेक्स्ट गैलेट वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई टेक क्यार